जोस्टो मेरे सैनल में आप सब लोगों का स्वागत है आज में आप लोगों के साथ सेयर करने वाली हो पेलिंग का एक बाजेट होटेल के बारे में और उससे पहले हम लोगों ने ये देखा रा बंगला और नामसी का जो चार धाम है वो भी हम लोगों ने देखा बहुत ही खुपसुरत है दोनों ही और दोनों का जो वीडियो है वो नेक्स वीडियो में आने वाला है आप लोग जरूर देखना और मेरे सैनियल को प्लीज सपोर्ट करना और लाइक शेयर सब्सक्राइब करने मत भूलना और यह नामसी और राबांगला देखके हम लोग पहुच के पेलिंग और यह देखिए पेलिंग में गुशते ही एक्शली पहला होटेल यही आता है होटेल फैम रॉंग रिट्रीट और यह है होटेल बाकि हम लोग अभी गारी से उतर गए बाकि लागेस लेने के लिए कोई आये नहीं, फिर भी ठीक है, कोई बात नहीं, लागे से हम लोग अपने लेके जा रहे हैं, तो यह आप लोगों को दिखाती हूँ, और यह घुसते ही, यह आ गया है, रिसिप्शन एरिया, और हम लोगों ने यहाँ पे दो रूम बुक किया है, और उस दो रूम का प्राइस आप लोगों के साथ में सेयर करूँगी, और यह हो गया, रिसिप्शन एरिया, और यह है एक स्टेंडर्ड रूम, जिसमें है, आप लोगों का यह वाटर बोटल नहीं दिया है, टी कोफी मेकर है, वाट ड्रॉप है नर्मिल सी, और यहाँ से यह बात रूम है, और बड़ी देखना अच्छा नहीं लगा, ठीक है, प्राइस के हिसाब से, मैंने यह 900 में भूग किया था, को आई भीबो से, निक्स रूम है हम लोगों का, एक फैमिली रूम, जो गुस्ती एक बड़ा सा किच्छन आता है, और यहाँ पे यह एक बड़ी सी रूम, और रूम यह हम लो और यह रूम हम लोगों ने भूग किया था, 1400 में गौई भीबो से, यह एक फैमिली रूम है, डोजन के लिए बिल्कुल नहीं है, और यहाँ का खाने के बारे में बोलना है मुझे, हम लोगों ने डिनार ओर्डर किया था, एक तो नौ बज़े ही माना कर दिया कि यहाँ प नहीं भोलोंगी, क्योंकि सही में हम लोगों खा नहीं पाए थे, बड़े मुश्किल से सो गए थे कर राट को, और यह है सुबे, और सुबे यह हम लोगों का जो इस्टेंडर रूम था, वहां से यह भीव मिला हम लोगों को, और बाकी नीचे जो फैमिली रूम है, वहां स देख सकते हो, मैंने पेलिंग का और एक होटिल का रिव्यू किया है, आप वह होटिल भी जाके ज़रूर दीखना, इससे पहले वाले वीडियो में दिया हुआ है, वह होटिल, और बाकी यह ही था मेरा होटिल का रिव्यू और खानी का, आप लोगों को खाना अच्छे लग आप स्यव्यू